हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में Lalit Narayan Mithila University part two geography subsidiary Manorama guess paper का प्रैक्टिस करवाएंगे। आज के वीडियो में Manorama Guess paper का दूसरा सेट शुरू करेंगे। पहला सेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप पहला सेट का वीडियो देख लीजिएगा। तो दूसरा सेट का पहला क्वेश्चन देखिए, भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कंचनजंगा है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। इसकी ऊंचाई लगभग 8586 मीटर है। यह सिक्किम के पश्चिमोत्तर भाग में नेपाल की सीमा पर अवस्थित है। अमरकंटक चोटी में कौन सी नदी निकलती है? अमरकंटक चोटी में नर्मदा नदी निकलती है। ऑप्शन बी हो जाएगा नर्मदा। गंगा मैदान की मृदाएं हैं। गंगा मैदान की मृदाएं कटिबंधीय मृदाएं हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा कटि-, कटिबंधीय। Question number four, Mandvi Gujarat dash के लिए जाना जाता है। तो गुजरात का मांडली जो है पवन ऊर्जा के लिए जाना जाता है। ऑप्शन सी होगा पवन ऊर्जा। साइलेंट घाटी डैश में स्थित है। साइलेंट घाटी केरल में स्थित है। ऑप्शन डी होगा केरल। डैश बंदरगाह साई-, सालसेट द्वीप पर स्थित है। मुंबई, मुंबई बंदरगाह सालसेट द्वीप पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन, रेगुर मिट्टी निर्मित होती है। रेगुर मिट्टी पहाड़ियों पर भारी वर्षा के निष्छा-, निक्षालन द्वारा निर्मित होती है। सबसे अधिक कोयला भंडार स्थित है दामोदर घाटी में। निम्नलिखित में से प्रवाल या मूंगा द्वीप कौन सा है? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप प्रवाल या मूंगा द्वीप है। निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे कम वन पाए जाते हैं? हरियाणा में। निम्नलिखित में से नदी निक्षेप से निर्मित द्वीप है श्रीहरिकोटा। श्रीहरिकोटा नदी निक्षेप से निर्मित द्वीप है। हीराकुंड परियोजना किस नदी पर निर्मित है? हीराकुंड परियोजना महानदी पर निर्मित है। ऑप्शन बी हो जाएगा महानदी पर, गुजरात राज्य में स्थित है। निम्न में से कौन से राज्य में मैंगनीज का सबसे अधिक उत्पादन होता है? मध्य प्रदेश में मैंगनीज का सबसे ज़्यादा उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। अगर आपसे ऊन के बारे में पूछे तो ऊन का सबसे अधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। गन्ना का सबसे अधिक उत्पादन यूपी में होता है। चाय का सबसे अधिक उत्पादन असम में होता है। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। किन राज्यों में हरित क्रांति सबसे अधिक सफल हुई? पंजाब व हरियाणा में। सिलवासा डैश की राजधानी है। सिलवासा दादर एवं नगर हवेली की राजधानी है। भारत का सर्वेक्षण विभाग केंद्रित है चेन्नई में। झरिया कोयला खदान स्थित है झारखंड में।
राजस्थान एटॉमिक पावर प्लांट केंद्रित है रावत भाटा में। सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राज्य है राजस्थान। सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राज्य राजस्थान है और सबसे कम क्षेत्रफल वाला राज्य गोवा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मृदा अपरदन है। मृदा अपरदन प्राकृतिक प्रकृति जनित समस्या है। कोरबा कोयला खान स्थित है छत्तीसगढ़ में। भारत में अधिकतम जनसंख्या वृद्धि रखने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। भारत का वन अनुसंधान संस्थान केंद्रित है देहरादून में। विश्वेश्वरैया लोहा इस्पात लिमिटेड स्थित है तमिलनाडु में। रेल कोच फैक्ट्री स्थित है तमिलनाडु में। सूरत और गोवा के बीच के तट को जाना जाता है कोंकण तट। सूरत और गोवा के बीच के तट को कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। दक्षिण के पठार की मिट्टी है काली मिट्टी। गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों में सर्वाधिक संभावनाओं वाला ऊर्जा स्रोत है उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर थर्टी, वह मैदानी भाग जो हिमालय की तलहटी से लेकर गंगा के डेल्टा व गंगा सागर तक फैला है वह कौन सा है? उत्तरी बंगाल का मैदान। हिमालय के दक्षिण और गोंडवाना के उत्तर में प्रवाहित होने वाली नदी का नाम है शिवालिक नदी। ऑप्शन डी हो जाएगा शिवालिक नदी। निम्न में से कौन सा भौतिक विभाग भारत की उत्तरी एवं पूर्वी सीमा को निर्धारित करता है? उत्तरी पर्वतीय प्रदेश। अरब सागर की ओर बहने वाली नदी है ताप्ती नदी। ताप्ती नदी अरब सागर की ओर बहने वाली नदी है। हिमालय का अपवाह तंत्र है। हिमालय का अपवाह तंत्र कैसा है? पूर्वगामी। ऑप्शन बी हो जाएगा पूर्वगामी। निम्नलिखित में अनुक्रम अनुक्रमवर्ती अपवाह का उदाहरण है दिहांग व लोहित। दिहांग व लोहित अनुक्रमवर्ती अपवाह का उदाहरण है। नर्मदा, सोन व महानदी जिस अपवाह का उदाहरण है वह कौन सा है? अरीय अपवाह। ऑप्शन बी होगा अरीय अपवाह। कौन सी नदी समुद्र में प्रवेश करने से पूर्व ज्वार नदमुख में होकर बहती है? महानदी। वह नदी जिसका उद्गम मानसरोवर झील के निकट राक्षस ताल से होता है कौन सी नदी है? सतलज नदी। ऑप्शन सी हो जाएगा सतलज नदी। सरस्वती नदी का उद्गम स्थल है शिवालिक पहाड़ियाँ। निम्न में से किस नदी को विश्वासघाती नदी कहते हैं? हुगली नदी को। हुगली नदी को विश्वासघाती नदी कहते हैं।
ब्रह्मा की बेटी के नाम से संबोधित की जाने वाली नदी है ब्रह्मपुत्र नदी। भारत के जिस पशुधन प्रदेश में भेड़ बकरी पालन मुख्य उद्योग है वह कौन सा है? हिमालय पर्वतीय प्रदेश। भारत में सबसे अधिक ऊन पैदा करने वाले राज्य है राजस्थान। राजस्थान में सबसे ज़्यादा ऊन पैदा किया जाता है। गन्ना का उत्पादन सबसे ज़्यादा यूपी में, चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा असम में। मरुस्थल का जहाज किसको कहा जाता है? ऊँट को। ऊँट को मरुस्थल का जहाज कहा जाता है। दोस्तों, इससे पहले चैनल पर पिछले वाले वीडियो में Geography Subsidiary के अलावा history, political science, economics, psychology इस सब का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया हूँ और रेखा और मनोरमा दोनों गेस पेपर का प्रैक्टिस करवा दिया हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके अपने सब्सिडरी पेपर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसके अलावा लैंग्वेज पेपर जैसे पचास मार्क्स हिंदी, सौ मार्क्स हिंदी का भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताया हूँ और रेखा Manorama Guess paper का भी प्रैक्टिस करवा दिया हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट में जाके अपने सब्सिडरी पेपर, अपने लैंग्वेज पेपर का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लीजिएगा। भारत के आर्थिक जीवन की धुरी किसे कहा गया है? मानसूनी जलवायु को। निम्न में से कौन सा जलवायु प्रदेश गोवा से लेकर कुमारी अंतरीय तक फैला हुआ है? पश्चिमी तट का दक्षिणी प्रदेश। उत्तरी पश्चिमी भारत में शीतकालीन वर्षा का स्वरूप है चक्रवातीय। भारत के किस प्रांत में काल वैशाखी तूफान तूफान आते हैं? पश्चिमी बंगाल में। पश्चिमी बंगाल में काल वैशाखी तूफान आते हैं। भारत में वर्षा ऋतु का समय है मध्य जून से मध्य दिसंबर तक। मिट्टी ही पृथ्वी की मृतक धूल को जीवन के सातत्य से जोड़ती है, यह कथन है। तो ये कथन कोल का है, ऑप्शन ए हो जाएगा कोल। नवीन शैलों से निर्मित मिट्टियाँ हैं, नवीन शैलों से निर्मित मिट्टियाँ इनमें कोई नहीं है, ऑप्शन डी हो जाएगा इनमें कोई नहीं। हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियों द्वारा बहाई गई मिट्टी कहलाती है जलोढ़ व कांप मिट्टी। वनस्पति के सड़ने से आई प्रदेशों में निर्मित होने वाली मिट्टी है पीट मिट्टी। नमक की परत भूमि पर जम जाने के कारण बनने वाले बंजर क्षेत्रों को पंजाब में कहते हैं, पंजाब में कल्लर कहलाता है, ऑप्शन सी हो जाएगा कल्लर। वह कौन सी मिट्टी है जिसमें ईंट के समान गुण पाए जाते हैं? लेटेराइट मिट्टी। कपास की पैदावार के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होती है काली मिट्टी। भारत के कुल क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत है तेईस प्रतिशत।
वह वन जो जलवायु की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं कहलाते हैं सुरक्षित वन कहलाते हैं। राज्य के क्षेत्रफल के अनुपात में भारत के जिस राज्य में वनों का प्रतिशत सबसे अधिक मिलता है उसका नाम है त्रिपुरा। राष्ट्रीय खनिज विकास निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में। बॉक्साइट अयस्क से कौन सी धातु प्राप्त होती है? एल्यूमिनियम। भारत में उपलब्ध तांबे के भंडारों की दृष्टि से कौन सा राज्य सर्वाधिक धनी है? राजस्थान। पेट्रोलियम उत्पादक प्रमुख राज्य कौन सा है? गुजरात। निम्न में से जिस शक्ति के संसाधन को कालीहारा के नाम से जाना जाता है वह कौन सा है? कोयला। आधुनिक युग के आर्थिक विकास की आधारशिला है लोहा। पेट्रोलियम के उत्पादक देशों में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? बारहवां स्थान है। तारापुर विद्युत गृह है परमाणु विद्युत गृह। एल्यूमिनियम धातु बनाई जाती है बॉक्साइट से। जिस खनिज के उत्पादन में भारत संसार में प्रथम स्थान पर है वह कौन सा खनिज है? अभ्रक। भारत में सबसे अधिक सोना जिस राज्य में प्राप्त होता है कौन सा राज्य है? कर्नाटक। भारत में सबसे ज़्यादा सोना कर्नाटक में पाया जाता है। बैलाडीला किसके लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए। देश में कौन सा राज्य सबसे कम साक्षरता वाला है? बिहार सबसे कम साक्षरता वाला राज्य है। अगर आपसे सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला राज्य पूछे तो केरल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षित जनसंख्या का उच्चतम प्रतिशत किस राज्य में पाया जाता है? केरल में। भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला नगर है तो यहाँ पर नगर पूछा जा रहा है तो मुंबई होगा। अगर राज्य पूछे तो उत्तर प्रदेश होगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। मुंबई नगर की कितने प्रतिशत जनसंख्या गंदी बस्तियों में निवास करती है? अड़तीस प्रतिशत। सन 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या है अट्ठाईस पॉइंट पाँच तीन करोड़। राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। भारत में भूमि संसाधन की कमी हुई है जनसंख्या वृद्धि से। फसलों की सुरक्षा के लिए बीमा योजना कब चालू की गई थी? उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में।
कृषि में मशीनीकरण का उद्देश्य है, तो कृषि में मशीनीकरण का उद्देश्य कृषिगत उत्पादन में वृद्धि करना ये है। कृषिगत कार्यों में किसानों के लिए निर-, निरसता व थकान को कम करना ये भी सही है। ऑप्शन सी कृषकों के बीच आर्थिक असमानता को घटाना ये भी सही है। ऑप्शन डी हो जाएगा उपर्युक्त सभी। भारत में कृषि का मशीनीकरण सबसे अधिक कहाँ हुआ है? पंजाब और हरियाणा में। भारत में कृषि के क्षेत्र में औसत जोतों का आकार है 1.8 एकड़। कौन सा कृषि व्यवसाय पर निर्भर नहीं है? लोहा व इस्पात उद्योग। जिस कृषि जन्य वस्तु का भारत निर्यात करता है वह कौन सा है? चाय। ऑप्शन डी हो जाएगा चाय। निम्नलिखित में वह कौन सी व्यावसायिक फसल है जिसका भारत आयात व निर्यात दोनों करता है? कपास। वर्तमान समय में राष्ट्रीय आय में कृषि का कितना योगदान रहा है? लगभग 30 से 35%। सर्वप्रथम हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया गया था डॉक्टर विलियम गॉड के द्वारा। भारत में मक्का उत्पादन की दृष्टि से प्रथम स्थान जिस राज्य का है वह कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश। कौन सा उद्योग अप्रत्यक्ष रूप से कच्चे माल के लिए कृषि व्यवसाय पर निर्भर है? कागज उद्योग भी, साबुन उद्योग, हाथ करघा उद्योग, ये तीनों होगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, इनमें सभी। भारत में डीजल लोकोमोटिव कारखाना स्थित है, वाराणसी में स्थित है। 1907 ईस्वी में भारत में Indian iron and steel company की स्थापना कहाँ की गई थी? जमशेदपुर में। भारतीय सूती वस्त्र निगम की स्थापना कौन से सन में की गई? 1968 ईस्वी में। भारत का सबसे प्राचीनतम आर्थिक व औद्योगिक प्रदेश है मुंबई, पुणे, सोलापुर प्रदेश भारत की व्यावसायिक राजधानी है। भारत की व्यावसायिक राजधानी मुंबई है। ऑप्शन बी हो जाएगा मुंबई। भारत के किस राज्य को सूती वस्त्रों की राजधानी के नाम से जाना जाता है? महाराष्ट्र को। अनार्थिक एवं बीमार कारखानों का प्रबंध किस संस्था के माध्यम से किया गया था? National textile corporation. Bharat में मोटरसाइकिल बनाने का प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? चेन्नई में। भारत में ऊनी वस्त्र उद्योग जिस राज्य में अधिक विकसित है वह कौन सा राज्य है? पंजाब। ऑप्शन सी हो जाएगा पंजाब।
औद्योगिक प्रदेश की विशेषता है। औद्योगिक प्रदेश की विशेषता उद्योगों की प्रधानता है, ग्रामीण जनसंख्या की विरलता भी है, प्राथमिक व्यवसाय का अभाव भी। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 100 देखिए, भारत में रेशमी वस्त्र उद्योग में जो राज्य अग्रणी है वह कौन सा राज्य है? Karnataka. Option B right answer हो जाएगा कर्नाटक। तो दोस्तों आज के वीडियो में 100 क्वेश्चन रहने देता हूं, नहीं तो वीडियो लेंदी हो जाएगा। इससे आगे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रह गया वो नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिस करवा दिया जाएगा। ये Geography Subsidiary का सेकेंड वीडियो है, दूसरा सेट। पहला सेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या प्ले लिस्ट में जाके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है या किसी क्वेश्चन का आंसर बाय मिस्टेक मेरे से गलत हो गया है तो कमेंट करके बताइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो क्वेश्चन रह गया उसके साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।